नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे वेल्डिंग एप्लीकेशन में यूज होने वाले डिफरेंट इलेक्ट्रोड्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रोड्स होता क्या है। तो इलेक्ट्रोड्स एक हमारा फिलर मटेरियल होता है। फिलर मटेरियल उन मटेरियलों को कहा जाता है जो कि खुद मेल्ट होकर वेल्ड जॉइंट के बीच में हमारे एटॉमिक लेवल की बॉन्डिंग क्रिएट करते हैं। तो एक फिलर मटेरियल होता है जिसका काम हमारा मटेरियल वेल्ड को फिल करना होता है। साथ के साथ ये हमारा आर्क वेल्डिंग के अंदर इस सर्किट को कंप्लीट करने में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि इलेक्ट्रोड्स कितने टाइप के होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए हम TypesofElectrode को समझ लेते हैं। यहाँ पे हम Electrode की क्लासिफिकेशन को जानेंगे। तो Electrode को बेसिकली दो भाग में क्लासीफाई किया गया है। पहले को कहते हैं ConsumableElectrode, यह है ConsumableElectrode, ओके। और जो दूसरा जो क्लासिफिकेशन है इसका, उसको कहा जाता है NonConsumableElectrode. चलिए हम ConsumableElectrode थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ConsumableElectrodes होता क्या है। कंज्यूमेबल का मतलब होता है खर्च हो जाना, यानी वेल्डिंग एप्लीकेशन में ये जो हमारा Electrode होता है वो खुद मेल्ट होके वेल्ड जॉइंट के बीच में फिल हो जाता है, यानी कि ये कंज्यूम हो गया। इस तरह जब वो कंप्लीटली कंज्यूम हो जाता है तब हम दूसरा Electrode उस पोजीशन में लाके उसको यूज करते हैं। ConsumableElectrode को दो भागों में फर्दर डिवाइड किया गया है। पहला है इसका कोटेड Electrode और दूसरा जो होता है उसे कहते हैं बेयर Electrode. ओके, देखिए कोटेड मतलब क्या होता है कि ये जो हमारा Electrode है इसके ऊपर किसी तरह की कोटिंग की गई है और जो कोटिंग होती है उसको कहा जाता है फ्लक्स कोटिंग। फ्लक्स क्या होता है? ये एक डीऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, यानी कि हमारी वेल्डिंग क्रिया में ऑक्सीजन को कांटेक्ट में नहीं आने देता, क्योंकि अगर वेल्डिंग के कांटेक्ट में ऑक्सीजन डायरेक्ट आ जाए तो वेल्डिंग हमारी खराब हो जाती है, यानी उसमें डिफरेंट काइंड की हमारी डेफिशिएंसी क्रिएट हो जाती है। तो उसको बचाने के लिए हम यहाँ पे फ्लक्स यूज करते हैं। बेयर्ड Electrode को समझते हैं। देखिए बेयर्ड Electrode उन इलेक्ट्रोडों को कहा जाता है जिनके ऊपर किसी भी तरह की कोई कोटिंग नहीं की जाती, यानी फ्लक्स यूज नहीं किया जाता, खुद ही बेयर्ड यूज किए जाते हैं एप्लीकेशन में। इनको कहा जाता है ConsumableElectrode. अब हम बात कर लेते हैं कि NonConsumableElectrode क्या होता है। देखिए नॉन कंज्यूमेबल यानी एक वो Electrode जो कंज्यूम नहीं होता। थ्योरेटिकल हमने यहाँ पे बात करी है कि एक वैसा Electrode जो कंज्यूम नहीं होता, यानी वेल्डिंग के दौरान इसका किसी भी तरह का कोई कंजम्पशन नहीं होता। क्यों नहीं होता उसको समझते हैं। उससे जान उससे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कौन सा ऐसा Electrode है जो कंज्यूम ही नहीं होता। तो दोस्तों उसको कहा जाता है Tungsten Electrode.
अब ये Tungsten Electrode कंज्यूम क्यों नहीं होता, इसको, इसके फैक्टर को समझते हैं। देखिए Tungsten Electrode का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो लगभग लगभग 3380 डिग्री सेंटीग्रेड के अबाउट होता है। कितना हाई टेम्परेचर है। और आर्क वेल्डिंग में जब हम Tungsten Electrode को यूज़ करते हैं तो वहाँ पे जो हमारी टेम्परेचर जनरेशन होता है वो लेस देन 3000 डिग्री रखते हैं। तो अब इसको रीच करने के लिए उसको 3500 से ज़्यादा टेम्परेचर को गेन करना पड़ेगा, वो हम पहुँचते ही नहीं है। तो इस तरह Tungsten Electrode मेल्ट ही नहीं होता, मेल्ट नहीं होता, बट इतना हाई हीट अपने अंदर डेवलप करता है कि इससे हम एडिशनल फिलर मटेरियल का पिघला सकते हैं। यानी यहाँ पे हम इसको, यहाँ तो ये तो खुद पिघल जाता है ConsumableElectrode, मगर टंगस्टन पिघलता नहीं है, इसलिए एडिशनल फिलर मटेरियल का यूज करके हम उसको इस हेल्प, इस Electrode की हेल्प से पिघलाकर वेल्डिंग को पूरा करते हैं। इसलिए Tungsten Electrode को NonConsumableElectrode कहा जाता है। प्रैक्टिकली बात करें तो Tungsten Electrode भी धीरे-धीरे डिके होता रहता है, बट थ्योरेटिकली ये एक NonConsumableElectrode है। ये था एक इसके मेन डिफरेंस के बारे में। लास्ट बात कर लेते हैं हम स्पेसिफिकेशन के बारे में। इसे स्पेसिफिकेशन या क्लासिफिकेशन ऑफ वेल्डिंग के नाम से आप जानिए। स्पेसिफिकेशन कैसे होती है। मान लीजिए मैं इसको कुछ कोड दे दूं, मान लीजिए E one two three four five six P, ठीक है, कुछ भी ले लीजिए। तो यहाँ पे इन डिजिट का क्या मतलब है उसको समझ लीजिए। देखिए सबसे पहला जो वर्ड होता है इसे प्रीफिक्स कहा जाता है, ठीक है। ये हमारा बताता है मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड, यानी ये जो हमारा Electrode है ये किस मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड से प्रोड्यूस हुआ है। यहाँ से हमारी इसकी डिजिट कोडिंग शुरू हो जाती है। तो पहला अगर हम बात करें, इसको यहाँ लिख देते हैं, तो ये हमारा बताता है टाइप ऑफ कोटिंग को। यानी पहला जो वर्ड है यहाँ पे एक, मतलब यहाँ पे एक नहीं, यहाँ पे मैंने बताया है टोटल छह वर्ड होते हैं, जिसमें से पहले वर्ड का मतलब होता है टाइप ऑफ कोटिंग, ओके, यानी वो एसिड नेचर का है, बेसिस है, सेलुलर है या रस्टेड है, किस टाइप का है, ये टाइप ऑफ कोटिंग बताता है, जो कि फर्स्ट लेटर से हम उसको डिफाइन कर सकते हैं। देखिए सेकंड लेटर का मतलब होता है वेल्डिंग की क्या पोजीशन है, इसे मैं यहाँ लिख सकता हूँ वेल्डिंग पोजीशन, ओके। ये जो तीसरा लेटर है ये बताता है पोलैरिटी के बारे में। पोलैरिटी क्या होती है हमने लास्ट Lecture में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। रिवर्स पोलैरिटी है, स्ट्रेट पोलैरिटी है, और भी बहुत सारी पोलैरिटी है। तो यानी तीन का मतलब यह है कि एक से आठ के बीच में कोई भी अंक है तो पर्टिकुलर अंक का क्या रिप्रेजेंटेशन है। तो तीसरा रिप्रेजेंट करता है हमारी पोलैरिटी को। चौथा जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है हमारी स्ट्रेंथ को।
ये है हमारी स्ट्रेंथ ऑफ Electrode. ओके, जो पांचवा वर्ड होता है वो रिप्रेजेंट करता है इसकी यील्ड स्ट्रेंथ को, यील्ड स्ट्रेंथ। और जो छठा होता है वो बताता है इसकी परसेंटेज इलोंगेशन, यानी टेंसाइल टेस्ट में जो परसेंटेज इलोंगेशन होती है वो कितनी होती है। और यहाँ पे जो लास्ट वर्ड होता है वो बताता है इसकी पेनिट्रेशन को, लाइक डीप पेनिट्रेशन है, शैलो है, लाइट है, किस तरह की पेनिट्रेशन है। तो ये हमारा सिग्निफिकेशन है Electrode को समझने का एज पर हमारे IS यानी इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। तो ये था दोस्तों इलेक्ट्रोड्स के बारे में। Thank You for watching.